नमस्कार दोस्तों आपका बहुत बहुत श्वागत है आपके अपने चनल स्टॉक्स बाजार में इस पीडियो में हम बात करेंगे How to Select Mutual Fund Mutual Fund को कैसे सेलेक्ट करें? 5,000 से अधिक Mutual Fund है और उन Mutual Fund में सबसे Best Mutual Fund सेलेक्ट करना काफी काफी कथीर है तो इस वीडियो में हम Mutual Fund को सेलेक्ट करना काफी आसान बनाने की कोशिस करेंगे जैसे आप अपना Best Mutual Fund सेलेक्ट कर सकते हैं Long Term Investment के लिए साथ-साथ अपने पोर्टफोलियो को डाइभर्सी फाल करने के लिए तो कुल 8 परामेटर्स को मैंने यहां का सामिल किया है होगा सबसे Best Mutual Fund होगा तो अगर आप Grow App यूज करते हैं तो Grow App पर काफी अच्छे से क्रिसिल रेटिंग जहें Mutual Fund का दिया हो रहता है तो जहां से आप क्रिसिल रेटिंग देकर के जहें Mutual Fund को Select कर सकते हैं उसके बाद दोसरा जो कहते है're प्लान, Direct Plan है या Regular Plan है दिय्के Direct Plan में हमारा जो होता है कई सारे benefit होती है यह डॉर्ष्ट प्लान में हम Mutual Fund को Direct Select करते हैं और Direct Invest करते हैं उसमें कोई बीच में Intermediate नहीं रहता है जैसे हमें Commission नहीं देना पादा है जब हम डाइक्स प्लान चूर्च करते हैं तो उसके साथ साथ एक्सपेंस रिश्यो को भी आपको ध्यान रखना चाहिए थेक्सपेंस रिश्यो किसी फंड का काफी ज़ादा है तो लॉंग टर्म में काफी ज़्यादा वो एफेक्ट करता है किसी का expense ratio का 2 है और किसी का expense ratio 0.5 है तो 1.5% का return पर एफेक्ट पड़ेगा जो annual return है तो long term में काफी ज्यादा affected करेगा आपके return को तो हमीशा जो कम expense ratio वाले fund है अगर same fund ही किसी भी जैसे large cap fund लेने तो सकता है इसको देखना इसको compare करना सबसे important राता है क्योंकि हम तो overall return के लिए ही बुचल fund में invest करते हैं equity में invest करते हैं stock market में invest करते हैं return देखना काफी important होता है तो past return को भी देखें और उस fund में कौन से stock है जो आगे चलकर कैसा return दे सकता है कि इसको जरूर ट्रेक रहे है उसके पाचमा है अगला point है वह है fund manager record, fund manager का record कैसा रहा है क्योंकि किसी भी गारी पे आप सवार हो जाते हैं लेकिन वह गारी आपको अपने लख्ष तक तभी पहुचाएगा जब उसका driver अच्छा हो तो fund manager जो होते हैं किसी भी fund के driver के समान होते हैं तो वही आपको investment के लख्ष तक पहुचाएगा तो fund manager का record जरूर पर लें कि वो fund manager का कितना experience है किस तरह से भी fund manage किया है कैसा return generate करके अपने investor को दिया है इन सारी चीजों को हम फिर example के माध्यम से भी आपको बताएगे तो फाहले सारे point देख लेते हैं फिर हम example के जाएगे कि कैसे इन सारे points को आपको किसी भी fund को compare करते समय देखना है उसको जो साथमा है वो है compare to benchmark अपने benchmark से जरूर compare करें अगर आप जैसे large cap चूटते हैं निफ्टी 50 से हम उसको compare करें क्या वो निफ्टी 50 को large cap अपने जो हम इन्वेस्ट करते हैं मुचल फंड में वो निफ्टी 50 के benchmark को बीट करता है क्या नहीं तो हर मुचल फंड अपना benchmark सेलेक्ट करके रहता है अगर वो बेंचमार्क को लगातार बीट कर रहा है तो निफ्टी 50 मैनेजर काफी अच्छी है काफी अच्छा रीटर्म वो फंड जैनरीट करके आपको दे रहा है उसके बाद जो आठमा है वह है वेंटेज ऑफ सेक्टर and stock वो य भी फंड आप select करते हैं तो उसमें sector का और stocks काbrand is क्या है यह ज़रूर select कर लें कुम्छ sector होते हैं काफी perform करते हैं कुम सिन्मों होता है तो आप जो परफौं कर आखर उसका stock उसमें बिखे तो इसलिए सेक्टर को देखें फिर उसमें से जैसे ज्याद़ा व्रतिज दिया गया है तो यह देखें तो से परामेटर आपको कैसे देख रहा है उसके लिए यहां पाप फंड सेलेक्ट कर लिया है जो कि एकसिस ब्लू जीप पॉंड काफी कंसिस्टेंट रूप से रिटर्ण या 80% का CGR है एट साल कांसिस्टिन रूप से यह फंड रिटर्ण जेलेट करके अपने इंवेस्टर को दे रहा है और यहां पाप देखिए अभी उसका एने भी है वो एने भी है 51.75 पैसा और यहां पर बात करें रिटर्ण का तो काफी अच्छा रिटर्ण जेनरेट करके दिया है अगर मुझे फटर्ण से एक्सपेंस रिटर्ण जेनरेट करके हमेशा दिया है रेल फ्लेंग वाले ओल्लिंग जाए इसमें निगलिजिबूल है फिर यहां पर देखेंगे तो इसका जो आल टाइम लो है 11.59 पैसा है और ताइम है 51.75 पैसा है जो की अभी फिलाल है निच्छे आने पर यहां पर आप एक्सपेंस रिटर्ण देख सकते हैं एक्सपेंस रिटर्ण जिलो पाइंट फोर नाइन और यहां पर इसके जो पीड है इस फंड का एक्सफेंस रिशो सबसे कम है 0.49 परसेंट जबकि इसके आस पास मात्र मिरेज ے का है जो के 0.54 परसेन तो इतनी बहत्रिएंग के फंड है expense ratio के मामले में return में अगर 3 years का return देखें तो देखें यहां 3 years का return इसका है 19 परसेन तर जब कि और सफी fund का जो return है वो 18 परसेन भी नहीं है उसका 19 परसेन उसके आस-पास भी नहीं है expense ratio भी तो यहां पर सकते हैं आप दूसरा यहां पर देखें तो यहां पर देखें तो पी इसका काफी महगा मिलेगा जबकि केटेग्री का पी देखें मातर 42 है इसका भी 56 है तो हर मामले में यह पंड काफी बेखें नीचे आएंगे तो आपको इसकीम का इंफो दिखेंगा यह प्लान जब चाहे आप एकजिट का सकने हैं लेकिन यहांपर एकजिट लोट लगेगा और जो कि आपको return के रूप में lockdown में मिलेगा फिर lock-in की बार करें जिरो गेर से इसमें lock-in है मतलब कोई फी lock-in है जब चाहे आप exit का सकने हैं लेकिन यहाँ पर exit load लगेगा exit load क्या है? 3% लगेगा before 6 month 6 month से पहले कभी भी आप यहाँ पर exit लेते हैं 2% लगेगा अगर आप 6 month के बाद और 12 month के पहले exit करते हैं और 12 month के बाद और 24 month के पहले 1% exit load लगेगा 1% exit load लगेगा और 12 month के बाद आपको कोई exit load यहाँ पर नहीं लगेगा तो 2 years यहाँ पर अगर आप इसमें invested आते हैं इसके बाद आपको कोई एक्जिट लोड नहीं लगता है साथ यहां पर इसका जो बेंचमार्क है वो निफ्टी फिफ्टी है तो निफ्टी फिफ्टी का रिटर्न आप देख लिए पिछले आठ सालों में क्या रहा है क्या अपने बेंचमार्क को यह फंड बीट कर पाया है या नहीं मिनमुम लंगसम अगर आप लगाते हैं तो मिनमुम 5,000 आप एक बार लगा सकते हैं मिनमुम SIP यहां पर कोई लिमिट नहीं आप 100 रुपेज 500 रुपेज जितना का SIP चाहें तो स्टार्ट कर सकते हैं इस फंड में उसके बाद आते हैं टेक्स इंप्लिमेंटेश तो वन यह से पहले अगर आप प्रोफित करते हैं तो 50% का आपको सौन टर्म कैपलो गेन देना पड़ेगा जो भी प्रोफित आप यहां से अर्न करेंगे फिर अगर वन यह से अधिक रखते हैं तो 10% यहां पर आपको लगेंगा वन लाख रुपीज से ऊपर के आपके गै करते हैं तो कितना परसेंट का डीटर्न के नुसार कितना आपको एकस्ट्टेड जो है रिटर्न हो सकता है वह यहां पर आपकर है जिसको हम किसी और वीडियो में आपको अच्छे से अकल्पूलेट करके दिखाए लिए उसके बाद यहां लास्ट आते हैं तो फांड मैंग है जली हाँ पर देख सकते हैं स्रीयस देवालकर है और दूसरा ही 30 दास है इंका उसको चल्प है और यहां पर बीटेशन है उसके बारे पर और सके हैं जो एक्से असर्ट मैनेजमेंट कमनी यह से अक्से से बैस अन कर ती है इंडिया की तीसरी सबसे लार्जिट सेक्टर ब तो इसलिए काफी जादा स्कीम होने के कारण मुचल फंड को कंपेर करना अच्छे मुचल फंड को ढूंडना काफी कठीर होता है तो यह सारे परामेटर्स जिसके अधार पर आप मुचल करना हैं अपने बेसमुचल फंड में लॉंचल कशकतें कि लिए हम इड्ने कर उलस्याद तो यहां पर पोटफोलियों देखना चाहते हैं इसमें कौन कौन से स्टॉक हैं कितना मतलब वेटिज दिया गया है यहां पर जाएंगे पोटफोलियों में जाने के बाद आप आप नीचे आते हैं यहां देखिए इसमें पूल 93.47% है केस और केस्ट जो है इस फंड में वह है 2.93 इस फंड में जो भी इन्वेस्ट करेगा उसका इतना परसंट के रूप में रहेगा इसमें फिचर और आप्सन में जो काम किया जाता है 1.94 परसंट जो फंड का हिस्सा है डिपोजिट जो होता है 1.54 परसंट जो राइट्स होते हैं 0.12 परसंट यूज के जाता है राइट्स में फिर नीचे आते हैं यहां पा सेक्टर का वेटेज मिल जाएगा प्राइबिट बेंक का जो इसमें वेटेज है 22.58 परसंट है आईटी और कंसर टेसिंग का वेटेज 18.37 एसप्रेस लाइट फाइनस का 9.63 परसंट उसे तरह से और सभी जो सेक्टर से उसका वेटेज आप देख सकने हैं फिर आप इहां पार नीचे आते हैं तो जो गेर्ट होल्डिंग है तो इसकी इनफोसिस का सबसे ज्यादा होल्डिंग इस फंड में है वो है 9.67 परसंट बजाज फाइनस का 8.75 परसंट है इसमें तीसरा सबसे ज्यादा वेटेज वाले स्टॉक्स जो 8.68 परसंट साथी साथ पिछले तीन महिने में क्या जेंग यहां पाया है इस स्टॉक्स में वह भी आप यहां देख सकते हैं और टोटल कौन को से स्टॉक्स फंड में है वो सा सारी स्टॉक्स से जाएंगे कौन-कॉस इस स्टॉक्स है कितना वेटेज है साड़ी चीजें यहाँ आप आपको देखनी मिल जाएगा तो कुछ इस तरह से आप कर सकते हैं जितने में पॉइंट्स मैं आपको बताये थी लबग सारी पॉइंट से इस तरह से आप उस पॉइ अगर जाना हो तो अलग जो यूट्यूब चैनल व्लॉग उस पर देख सकते हैं यहां बोर आपको मिल जाएगे इस फंट के वारे में क्या ऑपनियन है तो यहां पर देखते हैं कई सारे मतलब je जो इस इस पर अपना ऊपियन को जा करके किसी भी चैनल पर देख सकते हैं और यह उम्माण करते हैं कि यह वीडियो आप कैसे oni का का'M किया है तो वीडियो को लाइक और अपने सभी दोस्तों के साथ सेर जरूर कीजिएगा और चैनल पहली बार है ऐसे एजुकेस्टन और इंफॉर्मेटी वीडियो के लिए चैनल को जरूर सस्क्राइब कर दिजिएगा